हेलो फ्रेंट्स वेल्कम तो माई यूटूब चैनल मॉलिश्का की चैनल लाइफस्टाइल आज हम बनाने वाल है ओट्स का चीला जोगी बहुत हेल्थी और टेस्टी रेसिपी है भी पहले हम एक बॉल में 3 टेबल स्पून ओट्स डालेंगे फिर उसमें जर्णा सा पाने फिर एड़ करेंगे हम उसमें 2 टेबल स्पून सुझी फिर उसे अच्छे से मिक्स कर देंगे फिर 10 मिनट के रेस्ट करने के छोड़ देंगे अब हम अपनी वेजिज देख लेते हैं जो हम इसमें यूज करेंगे, सबसे पहले हमने लिया है, एक मिडियम साइज चॉप किया होगा टमाटर, एक प्याज, एक गाजर, फोरा सदनिय पत्ता और एक पारी कटी हुई मिर्च, अब हम सारी कटी हुई वेजिज को उर्थ के ब बिंस सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अब इसमें हम डालेंगे टू टेबल स्पून बेसे, स्वाद अनुसाद नमक, एक टीज स्पून हल्दी पॉडर, फिर हम इसमें आड़ करेंगे थोरा सा जवान और मंगरेन, फिर जड़ा सा पानी डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अब हमारा बैटर एक तम रेटी है, अब हम गयास अन करके एक नॉस्टिक पैल लेंगे, उसमें वन टेबल स्पून ओल्ट डालेंगे, ओल को अ अब हमारा बैटर को जादा फैलाना नहीं है, अगर हम इसको जादा फैला देंगे, तो हमारा चीला पलगते टाइम तूट सकता है, हम दो तरफ से अब इसको अच्छे से पका लेंगे, अब हमारा चीला एक साइड से लगत पक चुका है, अब हम इसको राम से पलट कर दूसरी तरफ भी पका लेंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं, आप हमारा चीला बनके बिलकुर रड़ी हो गया, आप उसको अराम से निकाल लें, ठीक उसी तरह से अब हम दूसरा चीला बनाएंगे, त्राम भी को फकते हैं, आप हम चीला चीला तरह से लिए के लंचे राम से तोisen डद़स्ट कर दोदया अब करदोह से इसको रहांगे, चीला पका आप हूला है, जैसा कर दोस्तित वक्तितavenस् лиं, झाल झाल प्रेंट्स आमारा दूसरा चिला पिया बनके रेडी हो गया आप इसको प्लेट में निकाल ले और आप चाहे तो इसे हरी चटने या फिलाल चटने के साथ सर्फ करें अगर मोटी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक काना ना भूलें